हमारा जो सार होता है, यानी कि समण संघ का सार, जिसको हम समण संघ का कंसेप्ट बोलते हैं, ये समण संघ का सार लगभग सभी लोग अब अच्छी तरह जान गए हैं और मुझसे पहले वाले लोगों ने भी बहुत अच्छी तरह से थोड़े में बहुत ज़्यादा बता दिया है। ये जो समण संघ का कंसेप्ट है, ये एक लाइन का कंसेप्ट है, एक लाइन का सार है, जुड़ेंगे तो जीतेंगे, बस इतना सा है, इससे ज़्यादा नहीं है। और वो समण संघ इसी लाइन पे काम करता है और इसी लाइन पे आगे बढ़ के बहुत तेज़ी से सफलता भी प्राप्त पहले भी की है और अभी भी कर रहा है और 100% आगे सफल रहेगा, ये गारंटी है। क्योंकि दुनिया में ऐसा कोई उदाहरण नहीं है कि लोग इकट्ठे हुए हों और उनकी बात ना बनी हो, लोग इकट्ठे होकर एक साथ सड़क पर आए हों और उनकी सुनी ना ना गई हो, या लोग वैचारिक रूप से एक साथ जुड़े हुए हों, बेशक सड़क पर ना आए हों, या उनकी सुनी ना ना गई हो। यानी जिन लोगों के इकट्ठे रहने की गारंटी होती है, इकट्ठे रहते हैं, वो चाहे सड़क पे आए या ना आए, उनका कोई नुकसान नहीं होता, उनका हमेशा फ़ायदा होता है। ये दुनिया में सर्टिफाइड है, ये सनातन नियम है, सनातन रूल है ये कि अगर आप इकट्ठे होंगे, जुड़ेंगे तो जीतेंगे। और समण संघ इसी सनातन रूल पर, इसी सनातन रूल पे काम करता है। और ये अमत यानी अमृत नियम है, ये अमर नियम है, ये मरने वाला नियम नहीं है। यहाँ बहुत सारी बातें धीरे धीरे होती हैं, एक्सपीरियंस होते हैं, सभी को होते हैं, कोई माँ के पेट से तो सीख के आता नहीं, यहीं देखते हैं और यहीं सीखते हैं। तो बहुत सारे जो एक्सपीरियंस हैं जिनको पहले हो जाते हैं वो यहाँ बताते हैं, जिनको बाद में होते हैं वो महसूस करते हैं। पर समझदारी इसी में है कि अगर कोई बात यहाँ अपने एक्सपीरियंस से बताई जाती है, अपने अनुभव से बताई जाती है, तो उसको मान लेना चाहिए, उसको दोबारा से एक्सपेरिमेंट के रूप में नहीं करना चाहिए, उससे टाइम ख़राब होता है। जैसे जितने भी हमारे महापुरुष हैं, उन्होंने जो बात हमें बताई है, चाहे वो डॉक्टर Ambedkar हैं, चाहे ज्योतिबा फुले हैं, चाहे वो पेरियार हैं, चाहे वो संत गाडगे हैं, चाहे वो नामदेव हैं, चाहे वो दुर्बलनाथ महाराज हैं, चाहे संत रविदास हैं, चाहे बुद्ध हैं, जितने भी हैं, चाहे गुरु चांद ठाकुर हैं, उन सब ने जो बात हमें बताई हैं वो हमारे फ़ायदे की बात है, तो हमको मान लेनी चाहिए और आगे उन सब बातों को जोड़कर एक बात बनानी चाहिए। तो उन सारे संतों की बातों को जोड़ने का मतलब है कि जितने भी संत मत के लोग हैं उन सबको जुड़ना चाहिए। जब संत की बात एक है, सारे संत समण हैं, तो अलग-अलग क्यों रहें? जब संतों ने कहा है कि इकट्ठे रहना, एक साथ रहना है, तो अलग-अलग रहने का कोई मतलब बनता भी नहीं है। इसका मतलब एक साथ ही सबको आना है, एक साथ ही रहना है। तो ये तय करता है कि हमारा जो मन है उसकी वत्तति कितनी है। वत्तति का मतलब मनोवृत्ति बोलते हैं वैसे तो संस्कृत भाषा में कि मन की वृत्ति कितनी है, पर वत्तति का मतलब होता है कि आचरण और व्यवहार कैसा है, वो काम कैसा करता है। और या इसको मणिव्रत भी बोल देते हैं, मनोव्रत भी बोल देते हैं कि आपका दायरा कितना बड़ा है सोचने का, यानी कि आपका मन कितना बड़ा सोचता है और कहाँ तक आपकी सोच है। जितना बड़ा आपका दायरा, जितना बड़ा आपका सर्किल, जितना बड़ा आपका व्रत मन का होगा, सोच का दायरा होगा, उतनी जल्दी काम आपके सफल हो जाएंगे। अगर कोई व्यक्ति सोच ही छोटी रखेगा तो काम छोटा होगा। इसलिए सोच बढ़ाने का काम समण संघ के ये जो यहाँ जितने भी लोग आते हैं और बोलते हैं और बताते हैं, ये सोच बढ़ाने का काम करते हैं और कोई काम नहीं करते। जो भी सार बताता है, जो भी यहाँ पर कंसेप्ट बताता है, जो भी समण संघ के बारे में बताता है, वो कोई ना कोई जो भी आता है थोड़ी आपकी सोच को और हमारी सोच को और थोड़ा सा आगे बढ़ा देता है। इससे बड़ा फ़ायदा होता है। बड़ी सोच होती है तो हमारे मिलने के चांस बढ़ जाते हैं, और जब हमारे मिलने के चांस बढ़ जाते हैं तो हमारे जीतने के चांस भी बढ़ जाते हैं। यहाँ छोटी-छोटी घटनाएं होती हैं, बड़े कमाल की घटनाएं भी होती हैं, क्योंकि समण संघ में एक सुखद लड़ाई शुरू हो गई है। सुखद लड़ाई, अब लड़ाई भी सुख वाली हो सकती है। ये जो समण संघ की लड़ाई जो छिड़ी हुई है, ये सुखद लड़ाई इसलिए है क्योंकि समण संघ ने एक लड़ाई छेड़ी कि या तो हमको इकट्ठा कर लो, अपने में मिला लो, और या हमारे अंदर आके मिल जाओ। यानी हम दोनों तरफ से जीतते हैं। हमारा काम है इकट्ठा होना, इकट्ठा करना। हम दोनों तरफ काम करते हैं। तो हम कहते हैं सबसे कि भाई या तो समण संघ को अपने में ले लो और या समण संघ में आ जाओ, पर इकट्ठा होना है। इसके अलावा कोई चारा नहीं, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं। चाहे आप हंसी से आओ या खुशी से आओ, रो के आओ या पीट के आओ, या आपका मन माने या ना माने, पर इकट्ठा होना पड़ेगा। यही रास्ता है और ये रास्ता अपनाना पड़ेगा। जितनी जल्दी अपना लेंगे उतना बेहतर होगा। तो क्या हुआ, सुखद लड़ाई क्यों है? संगठनों ने ये एक्सेप्ट कर लिया, ये मान लिया, ये स्वीकार कर लिया कि लोग अब जागरूक हो रहे हैं और जगाने का काम जो कर रहे हैं वो समण संघी कर रहे हैं, और ये समण संघियों की कोई काट नहीं है। बहुत बुराइयां भी करके देखी, बहुत सारी बातें भी देखी, मैं बताऊंगा आगे। तो समण संघी जो कहते हैं वो ये कहते हैं कि या तो मिल जाओ आके समण संघ में और या समण संघ को मिला लो, आओ बैठ के बात कर लो। तो बैठ के बात करने को तो अभी कोई आ नहीं रहा है, तो समण संघी जाएगा बात करने के लिए। उसका कार्यक्रम लगाया है 14 अगस्त 2023 का नागपुर के नागलोक में, महाराष्ट्र में। सुबह से लेकर शाम तक वहाँ संगठनों के साथ बातचीत होगी। कितने संगठन आते हैं ये तो वक्त बताएगा, पर वहाँ बात होगी कि या तो समण संघ में आ जाओ और या समण संघ को अपने में मिला लो, और वहाँ बैठ के बातचीत होगी कि कैसे करना है, कैसे नहीं करना है।
तो संगठनों ने जब ये एक्सेप्ट कर लिया, ये मान लिया कि समण संघ के द्वारा जागरूक लोग हर जगह ये कह रहे हैं कि बिना इकट्ठे हुए काम नहीं चलेगा और इकट्ठा होना है, तो कोई संगठन की हिम्मत नहीं जो ये कह दे कि बिना संगठन हुए, बिना संगठित हुए, बिना इकट्ठे हुए हम जीत जाएंगे। एक सिंगल वाक्य भी किसी संगठन ने, किसी नेता ने, किसी जो भी तरह के लोग हैं जो ये सामाजिक काम करते हैं, कोई नहीं कहा किसी ने भी, और कह भी नहीं सकता क्योंकि वो सच्चाई नहीं है अलग-अलग रहना। तो क्या करे? तो सबसे पहले उन्होंने समण संघ पे आरोप लगाने शुरू किए, ये तो नेतागिरी में जाएगा, ये तो नेता के साथ फोटो देखो, ये तो नेता ऐसा है। जबकि समण संघ ने बता दिया कि जो समण है वो आके बैठ सकता है, चाहे वो किसी भी राजनीतिक पार्टी का है, चाहे किसी भी संगठन का है, चाहे वो किसी भी दलबल का है, चाहे किसी भी सरकारी कर्मचारी एसोसिएशन का है, चाहे कोई भंते है, चाहे कोई भिक्खू है, चाहे कैसा भी है, चाहे दल का है, बल का है, आर्मी का है, सेना का, कैसा भी कोई भी व्यक्ति है समण संघ में, अगर वो समण है तो सबका समण संघ है और सब इसमें आ सकते हैं, इसमें किसी के लिए मनाही नहीं है। तो वो बात खत्म हो गई जो नेतागिरी का आरोप लगाया था। फिर आरोप लगाया कि ये किसी संगठन के द्वारा ड्रिवन होते हैं, यानी कि कोई संगठन इनके पीछे खड़ा हुआ है जो वमणों का संगठन है और वो इसको चलाता है। वो बात भी धीरे धीरे ख़त्म हो गई क्योंकि सबको बुलाते हैं, कोई आता तो है नहीं। और यहाँ जो लोग आते हैं उनको ओपन कहा जाता है कि आप पूरे प्रश्न करिए, जितने प्रश्न आपने करने वो करिए, संगति में आइए, संगति में देखिए, हिसाब लीजिए, चाहे भले ही आपने एक रुपया दिया हो या ना दिया हो, पर आपका राइट बनता है, आप हिसाब ले सकते हैं। आपको हिसाब हर समय मिलेगा, चाहे पुरानी संगति का है चाहे नई संगति का है, वो हमेशा मिलेगा। और इसके जितने भी लोग हैं वो सारे मिलेंगे। वो बात भी ख़त्म हो गई, सबको पता चल गया कि भाई यहाँ कोई किसी से के, के द्वारा ये ड्रिवन नहीं है, यहाँ कोई ऊपर नहीं काका बैठा, ये तो बहुत साधारण लोग हैं और ऐसे ऐसे साधारण लोग हैं कि जिनके नाम भी कोई नहीं जानता। तो वो बात भी ख़त्म हो गई कि भाई ये बात भी नहीं है। फिर उन्होंने आरोप लगाया, उन्होंने आरोप लगाया कि ये राजनीति में जाएंगे। वो आरोप भी ख़त्म हो गया क्योंकि राजनीति में जाने के लिए मनाही है ही नहीं, पर संघ नहीं जाएगा ये तय हो गया कि संघ नहीं जाएगा पर व्यक्ति जा सकता है, तो वो आरोप भी खत्म हो गया। जिसको जाना है जाओ, जिसको नहीं जाना है नहीं जाओ, पूछ के जाओ या मत जाओ, व्यक्ति जा सकता है पर संघ नहीं जाएगा, वो बात भी खत्म हो गई। पैसे का आरोप लगा नहीं सकते क्योंकि पैसा हम लेते नहीं, पैसे की कोई रसीद नहीं, कोई मेंबरशिप नहीं, कोई चंदा नहीं, वो आरोप भी लगभग ख़त्म हो गया। तो सारे आरोप ख़त्म हो गए तो क्या करें अब समण संघ का? तो कुछ नहीं कर सकते क्योंकि आरोप लगा के जो ख़त्म करने की उनकी पॉलिसी थी, और ये कोई पॉलिसी कोई गलत नहीं है। हम ये कहें कि संगठनों ने ये गलत पॉलिसी की है या गलत तरीके से किया है या वो यहाँ आके इसमें खराबी करना चाहते हैं, वो अपने आप को दरअसल बचा रहे हैं। वो हमें नहीं कर रहे, वो हमें नहीं तोड़ रहे, वो अपने आप को बचा रहे हैं। और अपने आप को बचाने का तरीका यही है कि समण संघ बंद हो जाए, समण संघ ख़त्म हो जाए तो वो बचते हैं। और अगर समण संघ ख़त्म ना हो और समण संघ चलता रहे और पूरे भारत में अकेला एक ऐसा संघ जो लगातार दो साल से भी ऊपर से संगति करता है, और संडे को तो कई संगति होती हैं, दिन में भी कई हो जाती हैं और शाम की तो होती होती है तीन घंटे की, तो ऐसी संगति तो कहीं नहीं होती। और सारे लोग अपनी मर्जी से आते हैं, अपनी इच्छा से आते हैं और अपने आप सवाल जवाब करते हैं और अपने आप सहयोग करते हैं और अपने आप जुड़ते हैं और अपना काम अपने आप करते हैं और बढ़ चढ़ के करते हैं। तो कैसे किया जाए? तो संगठनों ने अपने अस्तित्व को बचाने के लिए कवायद शुरू की। उन्होंने कहा कि हम बाकी संगठनों के साथ इकट्ठे होकर कार्यक्रम लगाएंगे। दो चार कार्यक्रम दिल्ली में लगे भी, बाहर भी लगे, पर वो क्या कार्यक्रम लगे कि संगठनों के नाम लिखे गए, पर वहाँ इतने भी लोग नहीं आए जितने संगठनों के नाम बोर्ड पर लिखे गए। यानी संगठनों के नाम बोर्ड पर ज़्यादा लिखे थे और कुर्सियाँ खाली पड़ी थीं, लोग आए नहीं। हर एक संगठन के आदमी के पास कोई आदमी आदमी तो है नहीं, बस ये था कि ये लेके आएगा, ये लेके आएगा और आदमी वहाँ आए नहीं, वो कार्यक्रम फेल हो गए। तो अभी फिर दोबारा से संगठनों में ये हलचल है कि भाई संगठनों के जो छोटे मोटे संगठन हैं उनको इकट्ठा करो। तो उनमें एक कंपटीशन चल रहा है कि मैं इकट्ठा करूंगा, मैं इकट्ठा करूंगा, मैं इकट्ठा करूंगा। तो लड़ाई चल रही है, उनमें आपस में लड़ाई चल रही है और समण संघ के अगेंस्ट में लड़ाई चल रही है। तो ये सुखद लड़ाई है, सुख वाली लड़ाई है। ये लड़ाई सुख देने वाली इसलिए है, कोई भी इकट्ठा करो, इकट्ठा करने की बात तो हुई, और जो इकट्ठा करने में सफल हो जाता है संघ को ले जाओ आप, संघ आपका हो गया, हम भी इकट्ठा करेंगे, चलो एक जगह इकट्ठा होना है। ये संघ का मकसद है। संघ का मकसद संघ को बड़ा करना या संघ में बहुत सारे लोग करके उन पर कोई अधिकार करना, ये संघ का मकसद नहीं है। संघ का मकसद है सब लोगों को इकट्ठा करना। तो कहीं अगर लोग इकट्ठे होते हैं तो संघ का काम होता है, तो हमारी जान बचती है, हम जो काम कर रहे हैं वो काम बचता है, बाकी लोग करें इसको। तो सुखद लड़ाई इसलिए है क्योंकि सब इकट्ठा कर रहे हैं, पर इसका परिणाम दुखद नहीं आना चाहिए। दुखद इसलिए नहीं कि फिर अलग-अलग मठ बना लिए, फिर कुछ-कुछ लोग इकट्ठे हुए तो फिर उनके दिमाग घूम जाएंगे, फिर वो इकट्ठे नहीं होंगे और समय नहीं निकल जाएगा। तो उससे बचाने के लिए समण संघ को विजिल रहना चाहिए, जागृत रहना चाहिए और लगातार लगातार संगठनों को कहते रहना चाहिए, इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ वरना मारे जाओगे, इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ वरना मारे जाओगे। तो इस कवायद में ये जो प्रैक्टिस चल रही है सबको इकट्ठा करने की, इसमें बड़े सारे एक्सपेरिमेंट छोटे-छोटे हो रहे हैं जो मैं आपको यहाँ आज शेयर करूँगा और बताऊँगा।
एक एनजीओ चलता था दिल्ली के अंदर, बीस बाईस साल से मैं उसको देख रहा हूँ, एक ही व्यक्ति चलाता है। उसने एक सभा लगाई दिल्ली के अंदर, पाँच छः संगी हम गए थे वहाँ देखने के लिए गए कि आखिर चल क्या रहा है, क्या कारण है। उस संगी जो उस एनजीओ
आपका माइक माइक बंद हो गया, एक मिनट आप।
तो वो जो यहाँ जो मीटिंग लगी एनजीओ ने जो लगाई, तो हम देखने गए कि आखिर एनजीओ को सारे संगठनों की मीटिंग लगाने की क्या आवश्यकता पड़ी। सारे संगठन तो नहीं आए वहाँ, दो चार लोग लखनऊ से आए, एक बंदा जयपुर से आया, एक बंदा किसी और स्टेट से आया, कुछ वहीं के लोकल थे, कुछ उनकी लेबर टाइप के लोग थे, थे करीब सत्तर अस्सी लोग। पाँच छः हम समण संघी थे, हमने श्रमण ग्रंथ वहाँ लोगों को बांटे। तो वहाँ जो लेक्चर हुआ, जो बातचीत हुई, उससे ये पता चला कि गवर्नमेंट ने एनजीओ के पैसे बंद कर दिए हैं। ये जो गवर्नमेंट आई है, इसने जो एनजीओ को बाहर से एड आती थी, जो बाहर से लाखों रुपए आते थे, वो बंद कर दिए हैं। तो एनजीओ में कुछ वर्कर रहते हैं। दरअसल वहाँ कोई सामाजिक काम नहीं होता, वहाँ काम होता है जिसका पैसा आता है उसके लिए। उसको रिपोर्ट देनी पड़ती है कि हमने तुम्हारा पैसा यहाँ लगाया, ये कार्यक्रम किया, वो किया, वो किया। उनके क्या फ़ायदे नुकसान है वो तो वो जाने, पर उनका पैसा नहीं आया तो उनके जो कर्मचारी थे उनको तनख्वाह नहीं मिली, तो दिक्कत हो गई। तो वो वहाँ कहते हैं कि अब हम एक बैंक बनाएँगे, उस बैंक में पैसा जमा करेंगे। भाई कौन सा बैंक बनाओगे, कौन सा बैंक बनता है? एक बैंक के लिए कोशिश की, दो करोड़ रुपए इकट्ठे हुए लॉर्ड बुद्धा बैंक के लिए। वो व्यक्ति हमारे यहाँ स्पोक हैं, उनका प्रपोजल भी रिजर्व बैंक में पड़ा हुआ है, और वो भी कोऑपरेटिव सोसाइटी बैंक है, कोई वैसा बैंक नहीं है प्रॉपर, प्रॉपर बैंक नहीं खुलती इतनी आसानी से। पर हमें समझ में आया कि ये व्यक्ति बैंक की बात क्यों कर रहा है, क्योंकि लोग बैंक के नाम से पैसा देंगे तो एनजीओ में पैसा बाहर से नहीं आता तो यहीं से सही, उनको तो पैसा चाहिए चाहे कैसे भी चाहिए। फिर बात बातों में पता चला कि इस बंदे ने तो चुनावी पार्टी बना रखी है, राजनीतिक पार्टी बना रखी है, इसने तो चुनाव भी लड़ा मध्य प्रदेश के अंदर। किसी ने वहाँ सवाल उठाया कि भाई आपने पार्टी बनाई तो उसका माइक छीन लिया, आप ठीक नहीं बोल रहे, आप मुद्दे पर नहीं बोले, आप ये नहीं बोले, आप वो वो नहीं बोले। वहाँ कई लोग जो ऐसे थे जिन्होंने कहा जी कि आगे बढ़ना चाहिए, उनको वहाँ शाबाशी मिली कि आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और फिर ये तय हुआ लास्ट में कि हर तीन महीने बाद फिर मीटिंग करेंगे और तीन महीने बाद हम थिंक टैंक बनाएँगे और इसका खर्चा हम निकालेंगे। हमारे जो संगी साथ थे वो अपना माथा पकड़ के बैठे हुए थे वहाँ। वो कह रहे थे कि बताओ हम रोज़ मीटिंग लगा रहे हैं तब बात को बढ़ाने में इतनी मुसीबत आ रही है, ये आज मीटिंग लगाने के बाद तीन महीने बाद मीटिंग लगाएँगे, फिर तीन महीने बाद ये कौन सी क्रांति कर लेंगे। और ऐसे कितने संगठन हैं जो लगातार लगातार इस पैटर्न पे काम कर रहे हैं, क्योंकि वो मरने जा रहे हैं पर अपने आप को बचाने के लिए कर रहे हैं।
वहाँ कई लोगों ने समण संघ की बात की। उन्होंने कहा कि समण संघ कहता है उनतीस लाख संगठन है। वहाँ जो प्रोफेसर रतनलाल आए थे उन्होंने भी कहा कि भाई ये इतने सारे संगठन हैं, ये उनतीस लाख संगठन कैसे काम करेंगे। बल्कि मेरे को उन्होंने कहा कि बताओ जी, आप बताओ कितने संगठन हैं। मैंने कहा भाई उनतीस लाख हैं। एक व्यक्ति ने और पूछा कितने संगठन हैं, उनतीस लाख। एक हमारे आंध्र प्रदेश के मित्र मिले, तो वहाँ उनतीस लाख संगठन के बारे में बताया। प्रोफेसर रतनलाल से भी माइक एक तरह से छीन लिया, उनको भी अलविदा कर दिया, क्योंकि वो उनतीस लाख संगठन के बारे में बात कर रहे थे, तो उनको भी कह दिया कि आप लाइन से हट के बोले हो, ठीक नहीं बोले। और जो आयोजक महोदय थे उन्होंने लास्ट में ये घोषणा की कि जितने ज़्यादा संगठन होते हैं उतना ज़्यादा अच्छा होता है। अब हम सोच सकते हैं, आप सोच सकते हैं कि जो व्यक्ति अपने संगठन को बचाने के लिए स्टेटमेंट भी दे दे कि जितने ज़्यादा संगठन होंगे उतना ज़्यादा अच्छा है, और बहस और बात करने को तैयार ना हो, तो वो एनर्जी और वो ऊर्जा कहाँ जा रही है। तो उस एनर्जी को और ऊर्जा को बचाने के लिए हमको ज़्यादा काम करना चाहिए। ऐसी मीटिंगें, ऐसे करेक्टर बहुत सारे हैं। एक करेक्टर जो बहुत मज़ेदार रहा वो इस तरह का रहा कि वो व्यक्ति कहता है कि बिना नेता के कैसे काम करेगा। तो हमने ये कहा कि भाई जब इतने सारे नेता हैं उनसे काम नहीं बना तो एक बार बिना नेता के भी चेक कर लो। अब क्या देखे, वो मेरा मुंह देखे मैं उसका देखूं, क्योंकि वो कहता है कि कोई नेता होना चाहिए और हम कहते हैं कि ये इतने सारे नेता हैं इनसे कोई काम बना हो तो दिखा दो हमको। एक व्यक्ति ने कहा जी कि आप चंदा नहीं लेते, इस किताब में लिखा हुआ है चंदा नहीं, इसका क्या मतलब है? तो हमने कहा भाई वो चंदा लेने का मतलब बताओ हमको पहले, चंदा ना लेने का मतलब तो हम समझा देंगे आपको, चंदा ना लेने का मतलब तो चंदा लेने का मतलब समझाओ कि इतने सारे चंदे लिए आज तक, उन चंदों का करते क्या हो और क्यों चंदे की आवश्यकता पड़ती है और चंदे से कौन से हमारे काम बन गए, कौन से हमारे अधिकार बन गए। तो वो मेरा मुंह देखे मैं उसका मुंह देखूं। अरे अलग-अलग तरह की बातें आ रही हैं, अलग-अलग तरह की चीज़ें चल रही हैं। क्यों चल रही हैं? क्योंकि एक लड़ाई चल रही है, एक सुखद लड़ाई चल रही है कि जितने छुट भैये नेता थे जो थोड़े-थोड़े बस भाषण दे दिया कहीं, बोल दिया कहीं, एक थैला एक झोला लटका लिया कहीं, कोई पर्चा बांट दिया कहीं, या संगतियों में जाके सिर्फ अपना भाषण देने की आदत पड़ी हुई है, जिनको बोलने की आदत पड़ी हुई है, या जो बहस करते हैं दो चार घंटे बहस कर ली, या व्हाट्सएप के अंदर बहस कर ली, या जिनको कहीं बुला लिया माला पहना दी, जिनको टोपी पहना दी, जिनको कह दिया आओ बाबूजी आओ, आओ प्रधान जी आओ, आओ प्रेसिडेंट साहब आओ, इनको कह दिया, या जो रिटायर हो गए, घर में उनका टाइम नहीं करता, घर में भी बच्चे भगा देते हैं तो वो अपना टाइम में पास कर लेते हैं। ऐसे लोग जितने भी हैं वो सारे के सारे लोग इस समय परेशानी की स्थिति में हैं। परेशानी की स्थिति में इसलिए हैं क्योंकि संगठनों के और भाषणगिरी का और नेताओं का ये लास्ट फेज है।
सारी दुनिया में परिवर्तन होते हैं और सब तरह के परिवर्तन होते हैं। आप अगर पूरी दुनिया में जो विकसित देश हैं अगर उन पर नज़र दौड़ाओगे तो जैसे हम यहाँ हर हफ्ते संगतियाँ कर रहे हैं और लोगों से मिल रहे हैं और हज़ारों तरह के संगठन संगति कर रहे हैं, मिल रहे हैं, पूरी दुनिया में ऐसा कहीं कोई सीन नहीं होता, कहीं नहीं होता। ये सिर्फ भारत में ही ऐसा सीन होता है क्योंकि भारत के अंदर हमारे टुकड़े बहुत ज़्यादा हैं और हर एक टुकड़ा नेता बना घूम रहा है और किसी भी टुकड़े को ये पता नहीं है कि जब तक सारे नहीं मिलेंगे हम कामयाबी हो नहीं सकती। इसी बात को जब समण संघ कहता है तो ये बात लोगों के दिमाग में घुस चुकी है और उनको समझ में आ गया है। तो हर व्यक्ति जो नेता है उसको पता चल गया कि समण संघ क्या है, आइडियोलॉजी क्या है और ये कैसे करता है। पर जो साधारण कार्य करते हैं, जो, जो साधारण कार्य करता है उसको नहीं पता चला अभी। उस तक पहुंचने के लिए हमारी लगातार लगातार संगति चल रही है और हमें लगातार संगति संगति करते रहना है। ये काम सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि अगर आप सतत प्रयास नहीं करोगे, अगर हम सतत प्रयास नहीं करेंगे, अगर भारत के सारे जितने भी समण संघी हैं सारे के सारे अगर वो निरंतर प्रयास, डेली का प्रयास नहीं करेंगे तो हमारे जीतने की गारंटी जीरो, हम जीत नहीं सकते। और अगर हम लगातार लगातार 24 घंटे सतत प्रयास करते रहेंगे, लगातार प्रयास करते रहेंगे, लोगों को समझाते रहेंगे, समण संघ बताते रहेंगे, तो हमारे जीतने की गारंटी 100%, हम जीतेंगे ही जीतेंगे। ये सतत प्रयास वाला जो कार्यक्रम है ये इसलिए भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमने पहले देखा हुआ है कि साहब Kanshiram ने काम किया, अकेले व्यक्ति थे तो कोई और था भी नहीं, तो इसलिए चूंकि अकेले व्यक्ति काम कर रहे हैं, हालांकि व्यक्ति बाद में आता है, पर अकेला व्यक्ति काम करेगा तो औरों को जोड़ लेगा, तो उन्होंने औरों को जोड़ना शुरू किया। एक से दो, दो से चार हुए। उनकी सोच बहुत बढ़िया थी, उनका काम बहुत बढ़िया था, काम बन रहा था। उन्होंने जो दिशा तय की कि उनको पॉलिटिकल पावर में जाना था, उसमें वो पूरी ताकत से लगे रहे और जितना वो अपने जीवन में हासिल कर सकते थे या करवा सकते थे उतना उन्होंने करवाया और किया। पर जो काम वो निरंतर करते थे, जन जागरण का, जागृति का, जागृय का, अवेक अवेकन का, तो वो जो काम था वो बंद हो गया। वो काम बंद हुआ, उसके बाद पतन होना शुरू हुआ हमारे लोगों का। और ना केवल काम बंद हुआ, उस काम के आधार पे जो परिणाम आने थे वो परिणाम भी लॉक हो गए, उनमें ताला लग गया, वो सीमित हो गए, वो लोगों तक नहीं फैल पाए। उससे लोगों के अंदर मायूसी आ गई और परेशानी हो गई। तो अगर परिणामों पे, पे ताला लग भी जाता और राजनीतिक पार्टी को कोई दो चार व्यक्ति लेके भी चले जाते तो भी दिक्कत नहीं होती अगर जन जागरण का काम चलता रहता। नुकसान ये हुआ कि जन जागरण का काम रुक गया, लोग बड़े रिलैक्स हो गए, आराम में आ गए कि अब तो हमारा राजनीतिक वजूद है, और चाहे भले ही वो उत्तर प्रदेश तक सीमित है, और उसी में खुश थे कि राजनीतिक वजूद है हमारा, अब हमारी एक पार्टी है और अब हमें कुछ ना कुछ मिलेगा, और वो सब कंफर्टेबल जोन में आ गए। और जिन्होंने लगातार मेहनत की थी उनको कुछ मिला नहीं, उनको घर में गालियाँ पड़नी शुरू हो गई, तो वो पीछे हट गए। इससे सारा नुकसान जितना भी साहब Kanshiram लेके आए थे वो सारा नुकसान हो गया। आइडियोलॉजी का नुकसान हुआ अलग, मायूसी फैल गई अलग, एक जो भरोसा बनता है, जो विश्वास बनता है वो टूट गया अलग। तो दोबारा ऐसी स्थिति ना आए, इसलिए ये जो समण संघ है, क्योंकि ये राजनीति में तो कभी जाएगा नहीं, पर इसको लगातार निरंतर कार्यक्रम करता रहना पड़ेगा जीवन भर, जीवन भर। ऐसा नहीं है कि इसका कोई ऐसा ऑब्जेक्ट है कि कहीं कुछ प्राप्त करना उसके बाद में सारे सो गए। जीवन भर काम करना है, जीवन भर लोगों को जोड़ते रहना है, यही इसकी प्राप्ति है और यही इससे प्राप्त होगा और इसी चीज़ से सारी चीज़ें प्राप्त होंगी। क्योंकि आप ऐसा मान के चलिए कि अगर आप जीतते हैं, जैसे पुराने समय में बुद्ध जीते, ashok जीते, सम्राट ashok जीते, उसके बाद में बहुत सारे राज राजा जीते, पर लगातार लगातार जागने का काम बंद हो गया तो गुलाम बन गए, तो हार गए। पर जो लोग जागे वो लोग जीत जीत गए, और वो लोग जगे हुए हैं, उनके सारे जगह उनके पास पैसा है, उनके पास सारी ज़मीनें हैं, राजनीतिक पावर है, सब है, मगर फिर भी उनका बच्चा बच्चा प्रचार में लगा रहता है और वो मायूस नहीं होते और वो थकते नहीं हैं, और वो जानते हैं कि जो बोल रहे हैं वो झूठ बोल रहे हैं, फिर भी वो कहते हैं कि नहीं बोलेंगे पॉजिटिव, चाहे भले झूठ है, क्योंकि प्रचार का तरीका वही होता है। हमें ऐसे करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमारे पास तो ऑलरेडी संख्या बहुत ज़्यादा है, हमें झूठ बोलने की आवश्यकता नहीं है, पर सच बोलने की तो आवश्यकता है, सच तो बोलना पड़ेगा। तो बहुत सारे जो हमारे करेक्टर हैं वो इस तरह के हैं कि वो बुद्धि विलासता में आते हैं। वीडियो सुनेंगे, पूरा पूरा कंसेप्ट सुनेंगे, उस कंसेप्ट पर चर्चा करेंगे, किसी और का कंसेप्ट सुनेंगे, उसका कंपैरिजन करेंगे, फिर किसी और का सुनेंगे, फिर बुद्धि विलास करेंगे, फिर कहेंगे अपनी संभावनाएं बताएंगे जो उनके मन में होगा, अरे ये संगठन ऐसे करेगा, ये संघ ऐसे करेगा, इसमें ये चीज़ ऐसे है, इसका ऐसे हो गया, इसका वैसे हो गया, और फिर वो ये मान के चलते हैं कि बस हमारा काम पूरा हो गया। क्योंकि डिपेंड ये करता है कि आप किस जोन में हैं, आपका जोन क्या है, आपका जोन लेवल ये बताता है कि आपकी सोच कैसी है।
आप अगर कंफर्टेबल जोन में हैं, आपके पास घर है, मकान है, गाड़ी है, पैसा है, बंगला है, किराए वराए आ रहे हैं, खेती है, बाड़ी है, फिर आपके लिए बुद्धि विलासता होना कोई दिक्कत बड़ी बात नहीं है। आप मन से काम करना चाहें तो कर सकते हैं, वरना तो आपका राइट बनता है कि आप बुद्धि विलास, क्योंकि आप टेंशन में नहीं है, आप परेशानी में नहीं है, आपको लगता है कि सब कुछ आपके पास है, अब ये जाने वाला नहीं है। कोई बहुत बड़ा अफसर है, कोई बहुत उसके आगे पीछे चपरासी हैं, नौकर हैं, बढ़िया उसकी शादी हो गई, करोड़ों का उसे दहेज आ गया, करोड़ों का उसके पास बैंक बैलेंस है, करोड़ों की पावर है उसके पास, बच्चे सेट हो गए देश में, विदेश में, इसमें उसमें, उसके लिए ये सब एक जस्ट जैसे खाना खाते समय ये पूछते हैं आज सलाद है या नहीं है, नींबू कहाँ गया, टमाटर कहाँ गया, उसके लिए सामाजिक बातें लगभग इतनी होती हैं। उसके लिए काम की बात होती है कि गवर्नमेंट कौन सी आ रही है, मेरा गवर्नमेंट में क्या है क्या नहीं है, पोस्ट मिलेगी या नहीं मिलेगी, वो वहाँ तक सीमित होता है। उसके लिए ये सामाजिक चीज़ें तब कामयाब होती हैं जब उसको लगता है कि कोई सामाजिक संगठन राजनीति में बदल के राजनीति में आ रहा है और वो आगे राजनीति में सरकार बना सकता है, तब वो इंटरेस्ट लेता है, तब उसकी सहायता करता है, फिर बोरी भर भर के पैसे भी देने को तैयार होता है। पर सामाजिक संगठन को नहीं देता, वो अपनी पोस्टिंग के लिए देता है। आप उसे कहीं लगाओ वो अलग बात है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो चीज़ों को समझते हैं पर उनके पास टाइम नहीं होता, वो भी मदद करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं, बल्कि अधिकतर लोग ऐसे होते हैं जिनको बेचारों को खबर ही नहीं होती कि चल क्या रहा है और हो क्या रहा है। इन सब में छट छट के कुछ लोग ऐसे आते हैं जो संपन्न भी हो सकते हैं, संपन्न नहीं भी हो सकते हैं, कंफर्टेबल जोन में भी हो सकते हैं, ट्रबल जोन में भी हो सकते हैं, पर वो जागृत लोग होते हैं। उनको ये पता होता है कि बेशक आज हमारे पास पैसे, धन, जमीन, कार वार है, पर अगर हम इकट्ठे नहीं हुए तो ज़्यादा समय तक रहेगा नहीं। कुछ ऐसे लोग जो हैंड टू माउथ होते हैं, उनको ये पता होता है कि आज मैं हैंड टू माउथ हूँ, रोज़ का खाना रोज़ का पकाना है, पर अगर हम इकट्ठे हो जाएंगे तो मेरे पास धन संपदा जमीन जायदाद बन जाएगी। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बिल्कुल लेबर टाइप अनपढ़ होते हैं, पर उन्हें ये पता होता है कि अगर हम इकट्ठे होंगे तो रोटी मिले ना मिले पर इज्जत मिल जाएगी, उन्हें इज्जत ही उनके लिए रोटी होती है। ऐसे लोग समण संघ में सबसे पहले आएंगे और सबसे पहले वो आ रहे हैं और सबसे पहले वो काम कर रहे हैं। अब ये ऑरा बनने लगा है। ऑरा का मतलब इसकी हवा बनने लगी है, इसकी चमक बनने लगी है और इसकी चमक से अब लोग खिंचने शुरू हो गए हैं। उनका भी स्वागत है, क्योंकि यही सिस्टम चलता है। आप भारत के सारे समणों को इंटेलेक्चुअल लेवल का भाषण नहीं दे सकते, इंटेलेक्चुअल लेवल की कहानी नहीं सुना सकते, इंटेलेक्चुअल लेवल का कोई भी आइटम उनको नहीं बता सकते, उनको पचेगा ही नहीं, उनका इंटरेस्ट नहीं है उसमें। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं, पर वही सबसे आगे लेके जाते हैं गाड़ी को और बाकी लोग सपोर्टर होते हैं। और सबसे लास्ट में वो आ जाएंगे जिनको लगेगा कि गाड़ी तेज चल दी, अब इसमें बैठ जाओ, कुछ मौज मौज मस्ती आने वाली है। तो मौज मस्ती का तो समण संघ में मामला ख़त्म कर दिया है, क्योंकि राजनीति में जाएगा नहीं। और समण संघ का ये तय है नियम कि जो जुड़ेगा, जब जुड़ेगा, उसका एक यहाँ सीनियरिटी नंबर मिलता है।
और जब भी कोई सुविधा मिलेगी कैसी भी, सबसे पहले समण संघी को मिलेगी, और समण संघी के अलावा अगर सुविधा बचेगी तो फिर दूसरे को मिलेगी जो समण होगा, पर पहले समण संघी को मिलेगी, उसका राइट है, क्योंकि उसने अपना सब कुछ यहाँ लगाया हुआ है, तो इसलिए राइट उसका बनता है। अब के बेईमानी नहीं होगी, अब के पैरासूट से लोग नहीं उतरेंगे, अब के ऐसा नहीं होगा कि करे कोई और और भरे कोई और, क्योंकि हम पहले देख चुके हैं कि हमारे कितने लोग मायूस हुए हैं। जिन लोगों ने मेहनत की, जिन्होंने परिवार में परिवार लगा दिए, पूरे परिवार की गालियाँ पड़ती हैं उनको, बहुत सारे लोग डिप्रेशन में मर भी गए। इस बार उसका इंतजाम किया है, ऐसा नहीं होगा। इसलिए यहाँ बहुत सारे कैरेक्टर बड़े मज़ेदार मज़ेदार से आते हैं और आते भी हैं। पैराशूट से आते हैं, कूद के आते हैं, कुछ अपना जो इंटेलिजेंसिया है उसको दिखाते हैं, अपनी बुद्धिमत्ता दिखाते हैं, कोई अपनी दादागिरी दिखाता है, कोई अपनी पद दिखाता है, कोई अपनी पोस्ट दिखाता है, कोई अपना रौब दिखाता है, कोई अपनी उम्र दिखाता है, कोई अपनी बुद्धि दिखाता है, बहुत सारी चीज़ें दिखाते हैं। पर समण ग्रंथ में ये लिखा हुआ है कि स्वागत सबका है, क्योंकि सारे समण हैं, काम सारे करेंगे, पर सीनियरिटी जो रहेगी वो जो पहले आएगा उसके हिसाब से रहेगी, और जो काम करेगा पहले आके, खाली पहले आके नाम लिखा के चला गया तब भी नहीं, आएगा काम करेगा तो सीनियरिटी रहेगी, आएगा काम नहीं करेगा तो जब काम शुरू करेगा तब सीनियरिटी जुड़ेगी। ये नियम इसलिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि मेहनत करने वाले को उसकी मेहनत का परिणाम मिलना चाहिए। आखिर हम कोई साधु संत बाबा तो है नहीं, बीवी बच्चे वाले घर गृहस्थी वाले आदमी हैं और हमको सुख चाहिए। यहाँ बताया हुआ है कि समण संघ सुख के लिए काम करता है, विकास के लिए काम करता है, सुरक्षा के लिए काम करता है। तो सुख, विकास और सुरक्षा सबसे पहले समण संघी को मिलेगी, ये तय है और इसमें कहीं कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो हमें दिक्कत कहाँ आ रही है, हमें परेशानी क्या है, हम फाइट कहाँ से कर रहे हैं? हम फाइट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पिछले दिनों के जितने भी अधिकार हमारे आए थे, जिसकी वजह से आज हम यहाँ बैठ के बोल रहे हैं और बता रहे हैं, वो अधिकार हमारी आंखों के सामने से हमारे नेताओं के हाथों से निकल के गए हैं। ऐसा नहीं है कि हमारे संगठन नहीं है, उनतीस लाख संगठन है। ऐसा नहीं है कि हमारी राजनीतिक पार्टी नहीं है, सैकड़ों राजनीतिक पार्टी हजारों हैं। ऐसा नहीं है कि हमारे धर्म के लोग नहीं हैं, अलग अलग मठ बना रखे हैं, हजारों अलग अलग चंदे इकट्ठे कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि हमारे लड़के तैयार नहीं हैं, लड़के को दल बल हर जगह बने हुए हैं, चाहे कॉलेज है, चाहे यूनिवर्सिटी है, चाहे कहीं है, चाहे रोजगार है या बेरोजगार है। ऐसा भी नहीं है कि हमारे सर, जो सरकारी कर्मचारी है वो अनभिज्ञ हैं, वो हाई कोर्ट तक लड़ते हैं, सुप्रीम कोर्ट तक लड़ते हैं, इकट्ठे भी रहते हैं, पर अलग अलग रहते हैं। एक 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 विभाग के अंदर तीन तीन एसोसिएशन बनी हुई है, आपस में टकराते रहते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि हमारे जो सामाजिक संगठन है वो कम है, कितनी सारी bamcef बनी हुई है, कितने सारे समता सैनिक दल बने हुए हैं, कितने सारे भारतीय बौद्ध महासभा बने हुए हैं, कितने सारे संगठन बने हुए हैं डॉक्टर Ambedkar के नाम पर और बुद्ध के नाम पर और ज्योतिबा फुले के नाम पर कि आप गिन नहीं सकते। और अगर रजिस्ट्रार नहीं होता तो आप बता भी नहीं सकते, क्योंकि रजिस्ट्रार के अंदर जो रजिस्ट्रेशन हो रहा है वो उनतीस लाख है, जिसमें से चार लाख एक्टिवेट संगठन है जो बाकायदा चंदा लेके हर साल जयंती वयंती मनाते हैं।
तो क्या इन संगठनों को पता नहीं है कि मुसीबत क्या है? क्या ये संगठन अपने भाषण में बोलते नहीं है कि मुसीबत क्या है? क्या जो सामने वाले लोग हैं उनको बताते नहीं हैं? बताते हैं, पर आधी बात बताते हैं। उनको कहते हैं कि बहुत बड़ी मुसीबत है, उनको बताते हैं कि हमारे सारे अधिकार चले गए हैं, उनको बताते हैं कि बाबा साहब के द्वारा जो लाए हुए जितने भी अधिकार थे, राइट्स थे, वो चले गए। उनको बताते हैं कि हम मरने वाले हैं, उनको ये भी बताते हैं कि हमारे बच्चे मरने वाले हैं, पर उनको ये नहीं बताते कि अगर हम सारे इकट्ठे हो जाएंगे तो बच जाएंगे, ये नहीं बताते। और क्यों नहीं बचाते? क्योंकि अगर ये सेंटेंस बोल देंगे कि हम सारे इकट्ठे हो जाएंगे तो ये अधिकार बच जाएंगे और बाकी जो गए हैं वो भी वापस आ जाएंगे, तो इकट्ठा होना पड़ेगा। और इकट्ठा होना पड़ेगा तो बड़ी मुसीबत है, क्योंकि अगर इकट्ठा होना पड़ेगा तो ये सारे नेता बेरोजगार हैं, इनमें कोई इक्का दुक्का होगा जो रोजगार वाला होगा, ये सारे बेरो-, बे-, सारे बेरोजगार हैं। तो बेरोजगार नेता जब ये कहेंगे कि सबको इकट्ठा होना पड़ेगा तो ये इनको जो पैसा मिलता है लोगों से, फिर वो इनकी जेब में नहीं जाएगा, वो सारा पैसा इकट्ठा हो जाएगा। वहाँ एक तो इनका पैसा चला जाएगा, दूसरा इनको बीच की कुर्सी पे बैठने की आदत पड़ गई है प्रधान बनने की, वो इनकी प्रधानी चली जाएगी। तीसरा, ये चाहते हैं कि कोई भी काम हो तो इनके हाथ से हो, इनकी मूर्तियाँ लगे बड़ी बड़ी लंबी लंबी और इनका जय जयकारा हो, वो जय जयकारा इनका चला जाएगा। और इनको लगता है कि बस अब ये लोग इकट्ठे हो रहे हैं तो मैं मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री तो बन ही जाऊंगा, तो वो प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री तो एक ही बनेगा, तो कोई और बनेगा नहीं। तो ये कहते हैं अगर इनको ये कह दिया कि इकट्ठा होने में सब साथ है तो मेरा प्रधानमंत्री वाला और मेरा मुख्यमंत्री वाला जो सपना है वो, वो ख़त्म हो जाएगा। ये कुछ चीज़ें हैं जो इनको वो सेंटेंस कहने से, वो वाक्य कहने से रोकती हैं। और ये कभी नहीं कहते कि भाई देखो सबको इकट्ठा होना ही पड़ेगा, चलो हम ही शुरुआत करते हैं। अगर कभी कहना भी पड़े तो कहते हैं कि आ जाओ हम तो इकट्ठा होने को तैयार हैं। ये कहते हैं आ जाओ हम इकट्ठा होने को तैयार हैं, ये कभी ये नहीं कहते कि हम आ रहे हैं इकट्ठा होने को तैयार हैं। समण संघ अकेला संघ ऐसा है जो ये कहता है कि बताओ कहाँ चलना है इकट्ठा होने के लिए और कौन आ रहा है इकट्ठा होने के लिए। और मज़ेदार बात यह है कि ना कोई आ रहा है और ना ही किसी की कोई खबर है इकट्ठा होने की। देख सब रहे हैं, जान सब रहे हैं कि इकट्ठा होना पड़ेगा, और उनको ये भी पता है कि समण संघ जो कर रहा है वो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और वो बिल्कुल ओपन और खुले विचार से बढ़ रहा है और उसका इम्पैक्ट पूरे देश में जा रहा है। पर फिर भी इंतजार कर रहे हैं कि शायद कोई चमत्कार हो जाए, शायद कुछ ऐसा हो जाए, शायद कुछ वैसा हो जाए। और कई तो ये भी हो सकता है कि जो ईश्वरवादी लोग होंगे दुआ करते होंगे कि ये समण संघ मरी जाए, ख़त्म ही हो जाए, ऐसा भी बोलते होंगे। क्योंकि रोजी रोटी का सवाल है, पोस्ट का सवाल है, मुख्यमंत्री का सवाल है, प्रधानमंत्री का सवाल है, बड़े सपने लोगों ने पाल रखे हैं, पर सपना किसी का पूरा होने वाला नहीं है, किसी का भी पूरा होने वाला नहीं है। अगर होगा तो सबका साथ पूरा होगा, कुछ लोगों का नहीं हो सकता। ये बात जितनी जल्दी समझा सको लोगों को उतनी जल्दी हम बच जाएंगे, और अगर नहीं समझा पाए तो दिक्कत हो जाएगी।
तो जो दिक्कत आ रही है हमें वो ये आ रही है कि हम, हमारे जो संगठन है वो इस सेंटेंस को खा जाते हैं कि अगर सारे इकट्ठे हो जाएंगे तो बच जाएंगे। और अगर कोई उनसे कार्यकर्ता कहता भी है कि समण संघ ये कह रहा है जी कि सारे इकट्ठे होंगे तो बच जाएंगे, तो वो गलत तो कह नहीं रहा, तो ठीक कह रहा है, तो उसको कहानियाँ सुना देते हैं। कोई आता तो है नहीं हमसे वेरीफाई करने के लिए। यहाँ रोज़ तीन घंटे हम बैठते हैं, कोई आए सवाल करे जवाब करे तो हम सवाल जवाब बताएं, कोई आए संगति में तो बताएं। जो लोग संगति में आते हैं उनके तो दिमाग पूरी तरह से क्लीन हो जाते हैं, साफ़ हो जाते हैं, उनको तो सब संदेह उनके मिट जाते हैं। पर कोई ना आए तो उसका क्या करें? तो उनका जो आका है, उनका जो चाचा है, वो समझाता है उनको, अरे नहीं भाई वहाँ कुछ गड़बड़ है, वो दूसरे का है। जो मैंने शुरू शुरू में आपको बताया वो बहुत सारी बातें उनको बता के बलगाने की कोशिश करते हैं। तो अब हमारी जो लड़ाई है बेशक सुखद है, ये दुखद में ना बदले, इसलिए हमें काम ज़्यादा तेज़ी से करना है। तो कैसे काम करना है? सौ के करीब समण सेंटर बन चुके हैं, सत्तर अस्सी की तो लिस्ट आ गई है। क्या है समण सर्विस सेंटर? समण सेवा केंद्र या समण सर्विस सेंटर में आप जहां रहते हैं, आपका जो घर है उसका पता आपने देना है। आप जो जो सर्विस दे सकते हैं वो वो सर्विस उसमें लिखी जाएगी। जैसे कोई आदमी अगर मान लो मुरादाबाद में रहता है और मुरादाबाद में छः सर्विस सेंटर बन गए, तो छः सर्विस सेंटर में कोई ये कहता है जी कि मैं या मेरा बच्चा या मेरा बेटा या मेरा रिश्तेदार या कोई पड़ोसी होम्योपैथी का डॉक्टर है, वो होम्योपैथी की दो घंटे की सेवा कर सकता है, तो बैठ जाए, दवाई के पैसे ले ले, नाम मात्र के पैसे होते हैं दस रुपये बीस रुपये, वो उस पर लिखेगा समण सर्विस सेंटर, और पहली सेवा होम्योपैथी की है, दूसरा यहाँ समण ग्रंथ भी मिलते हैं, तीसरा यहाँ शादी ब्याह का भी रजिस्ट्रेशन होता है, फ्री रजिस्ट्रेशन है, शादी ब्याह का रजिस्टर बनाना है, किसी की लड़की है किसी का लड़का है शादी के लायक है तो उनका मेल, मेल मिलाप कराना है, या कोई चिकित्सा की है, यू, कोई यू, यूनानी पद्धति है या आयुर्वेद है या नेचुरोपैथी है या कुछ भी है, या फार्म वार्म भरने की आप सुविधा देते हैं कि इतने सारे फार्म होते हैं, बैंक का फार्म है, लोन का फार्म है, या वोटर I, I, I card है या कुछ भी है, जो सेवाएं आप दे सकते हैं जिसके आप एक्सपर्ट हैं या जिसकी आपने एक्सपर्टीज़ की टीम बना ली है, वो उस बोर्ड पर लिख जाएगा, एक फ्लैक्स बोर्ड लग जाएगा, दो ढाई सौ रुपये का आता है, वो आपके घर के आगे लग जाएगा। कोई, कोई दिक्कत नहीं है उसके अंदर, जो लोग आए वो नाम लिखते रहें, उनका लिखते रहें, अपनी समण संघ की बातें बताते रहें, शाम को मिले तो विचार विमर्श करते रहें, समण संघ में क्या चला, हो सके तो वहीं से मीटिंग ज्वाइन करें। ऐसे सेंटर सत्तर की करीब लिस्ट आ गई है, पर सौ आनी चाहिए कम से कम, क्योंकि एक छोटा समण ग्रंथ भी आ रहा है दस बारह पेज का, तो उसमें ये सारे एड्रेस जाने वाले हैं। तो आप सब अपने घर का या अपना जो भी एड्रेस दे सकते हैं, कोई टेंशन नहीं, उसका कोई पैसा वैसा नहीं है। और जो सर्विस दे सकते हैं, जो सर्विस दे सकते हैं अपने हिसाब से वो दें आप, बहुत सारी सर्विस है। तो समण सर्विस सेंटर यानी समण सेवा केंद्र खुलने शुरू हो गए हैं, तो ये कर सकते हैं, इसको करिए, इसका कोई पैसा नहीं लगता।
समण संघ की एक खास बात सबसे अच्छी ये है कि समण संघ के अंदर हम लोग समण संघ के लिए काम करते हैं और समण संघ के लिए काम करने वालों की संख्या लगातार लगातार बढ़ती जा रही है। और ये पहले भी हुआ था, जब पहले हमारा समण संघ था बुद्ध से पहले, तब भी ये काम ऐसे ही चलता था, क्योंकि इस काम को बुद्ध ने वहीं पैटर्न से लेके और अपने भिक्खु संघ में चलाया और भिक्खु संघ के अंदर भी वही पैटर्न था और वहाँ भी खूब फैला। और वहाँ के बाद में इसी समण संघ के पैटर्न पे लोगों ने धर्म आधारित अपने संघ बनाए और धर्म आधारित संघ या लोगों ने उनको बाद में धर्म आधारित संघ कर दिया, चाहे वो इस्लामिक संघ बना हो, चाहे वो क्रिश्चियन संघ बना हो, चाहे वो सिख संघ बना हो, और चाहे वो जो भारत में आज के समय संघ चलता है वो हो, और चाहे वो भारत गणराज्य संघ हो। इसलिए संघ बनेगा, संघ बढ़ेगा, तब हम बने रहेंगे, तब हम बढ़ेंगे आगे। अगर संघ नहीं रहेगा तो फिर वही हालत हो जाएगी जो हमारी थी। ये बात पूरे भारत में सभी समणों को, सभी संगठनों के नेताओं को समझ में आ चुकी है और वो सब जानते हैं, इसकी काट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि भारत के अंदर जितने भी संगठन आज तक बने उनतीस लाख, उनके पास में उनका ग्रंथ नहीं है, उनके पास में उनका विचार नहीं है, उनके पास में उनकी आइडियोलॉजी नहीं है। वो क्या करते हैं, वो एक शब्द उठाते हैं, जैसे उन्होंने शब्द उठाया बहुजन, पर बहुजन सभ्यता नहीं है, बहुजन संस्कृति नहीं है, बहुजन कल्चर नहीं है, बहुजन धम्म नहीं है, बहुजन कोई चीज़ नहीं है। ऐसे ही मूल निवासी जो शब्द उठाया है, मूल निवासी एक विश्लेषण है, एक एडजेक्टिव है कि हम मूल निवासी हैं। तो मूल निवासी कोई सभ्यता नहीं है, मूल निवासी कोई कल्चर नहीं है। मूल निवासी सिर्फ जो जहाँ पैदा होता है उसको वहाँ का मूल निवासी बोलते हैं, जो हैबिटेंट होता है वहाँ का, एबोरिजिनी जिसको बोलते हैं। पर जो सभ्यता है, जो नागरिकता है, जो कल्चर है, जो सिविलाइजेशन है, उसका जो ओरिजिनल नाम है और एक ही नाम है और किसी की है भी नहीं भारत में, वो नाम ही समण है। इसलिए ये समण सभ्यता, समण कल्चर, समण सिविलाइजेशन, समण नागरिकता, समण किसान, समण धोबी, समण माली, समण व्यापारी, समण गुरु, समण बुद्ध, समण Kanshiram, समण शिवाजी महाराज, समण व्यापारी, समण राजा, समण राजगुरु, समण वैज्ञानिक, समण इंजीनियर, ये सारे के सारे जो समण हैं, एक बहुत बड़ी विशाल सभ्यता है, विशाल कल्चर है। इसको इतनी जल्दी से ख़त्म नहीं किया जा सकता और अब तो ये निकल के बाहर आ गई है, तो ये बहुत तेज़ी से बढ़ेगी और कोई सभ्यता इसके अलावा है नहीं। और यही शब्द है और यही सभ्यता है जो आगे तक चलेगी, चाहे कोई कुछ भी कहे, पर ये पुरानी है, प्राचीन है, पुरातन है, ये आज तक कभी ख़त्म नहीं हुई, ये हमेशा बड़ी है। बेशक इसका नाम श्रमण सभ्यता या श्रमण संस्कृति कर दिया है, पर वो हमारा ओरिजिनल नाम नहीं है। जो ओरिजिनल नाम है वो हमारा समण सभ्यता या समण नागरिकता है। तो मैंने यहाँ जो बात कही है, अगर मेरी बात से किसी को कोई परेशानी हुई हो या संघ में किसी को कोई दिक्कत हुई हो तो मैं संघ से माफ़ी माँगता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। जुड़ेंगे जीतेंगे, जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं, जहाँ जहाँ जुड़े हैं वहाँ वहाँ जीते हैं, जितने जितने जुड़े हैं उतने उतने जीते हैं, जो नहीं जुड़े हैं वो नहीं जीते हैं, जो जुड़ेंगे वो जीत जाएंगे, जो नहीं जुड़ेंगे वो मारे जाएंगे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघ नमामि।